फिल्म जगत की चकाचौंध भरी जिंदगी का रास्ता उन लोगों ने भी पार किया है जिनके नाम एक ज़माना हुआ करता था, पर उनके फिल्मी सफ़र को वो मुकाम नहीं मिल सका जिसकी उन्हें चाहत थी। फिल्म जगत में ऐसे भी कलाकार आए थे जिनको देखकर लोग कहने लगे थे कि ये इंसान बहुत बड़ा सुपरस्टार बनेगा, पर किस्मत की बात कौन जान पाया है। आज की कहानी उस कलाकार पर है जिसके बारे में कहा जाता है कि वो जितेंद्र और धर्मेंद्र से भी आगे निकल जाएगा। कुछ समय के लिए ना सही, फिल्मी दौर में वो कलाकार आगे रहा, पर समय के साथ उसे पीछे आना पड़ा। काल के साथ उस कलाकार की यादें भी कमज़ोर होती गई, पर जब भी रक्षाबंधन के दिन वो गाना लगता था तो उस कलाकार की याद ताज़ी होती थी। उस गाने की बोल सुनकर आपको भी पता चल जाएगा कि आज की वीडियो किस कलाकार पर है। मेरे भैया, मेरे चंदा, मेरे अनमोल रतन। जी हाँ, आज की कहानी Shailesh Kumar पर है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी अनामिका और स्वागत है आपका अपने चैनल में जिसे कहते हैं biography and real life story. Shailesh Kumar बहुत अधिक समय के लिए फिल्म जगत में टिके तो नहीं, पर उनकी कुछ फिल्में बहुत खूबसूरत है। उन्होंने अपने जीवन में लो और हाई ऐसे दोनों बजट वाली फिल्में की। Shailesh Kumar उन कलाकार में शुमार हैं जिनकी शुरुआत बतौर हीरो से हुई, पर आखिरी समय में उन्होंने साइड हीरो या साइड एक्टर के रूप में काम किया। पर दूसरे कलाकारों की जिंदगी तो कमजोर हालत में बीती। Shailesh Kumar ने समय देखकर अपना पैर फिल्म जगत से निकाला और आजीविका के लिए अन्य तरीका ढूंढ निकाला। इस मामले में Shailesh Kumar बहुत होशियार साबित हुए, क्योंकि अनगिनत कलाकार थे जिनका आखिरी समय धनहीन रहा। खैर, Shailesh Kumar के प्राथमिक जीवन पर नजर डालते हैं। Shambunath Purohit उर्फ Shailesh Kumar का जन्म 21 जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस में Jodhpur के समृद्ध परिवार में हुआ था। उन्हें दो भाई और एक बहन भी थी, जिनमें से वो सबसे छोटे भाई थे। उनके पिताजी का व्यापार चलता था। स्कूल के दिनों तक Shailesh Kumar का अभिनय से कोई संपर्क नहीं था, पर कॉलेज के दिनों में वो नाटकों में हिस्सा लेने लगे। आपको जानकर हैरानी होगी कि प्रसिद्ध अभिनेता ओम शिवपुरी उनके साथ पढ़ते थे। वो दोनों नाटकों में एक साथ दिखाई देते थे। आगे चलकर ओम शिवपुरी बहुत बड़े कलाकार बन गए, पर Shailesh Kumar ओम शिवपुरी के नज़दीक भी नहीं आ पाए। पर खूबसूरती की बात की जाए तो Shailesh Kumar ओम शिवपुरी से बहुत अधिक सुंदर और कद काठी में ऊंचे थे। ओम शिवपुरी साहब अपने किसी भी फिल्म में बतौर हीरो तो दिख नहीं पाए, पर Shailesh Kumar ने बतौर हीरो बहुत सारी फिल्में दी थी।
Shailesh Kumar फिल्मों में कैसे आए, इसके पीछे भी एक कहानी है। कॉलेज की पढ़ाई के बाद वो मुंबई में छुट्टियां बिताने के लिए आए। किसी एक जगह बहरूपिया नामक फिल्म की शूटिंग चल रही थी। Shailesh Kumar वहां जाकर खड़े हो गए। Shailesh Kumar की खूबसूरती से प्रभावित होकर डायरेक्टर ने उन्हें फिल्म में काम करने का ऑफर दिया, पर उस वक्त Shailesh Kumar फिल्मों के लिए तैयार नहीं थे, इसीलिए उन्होंने वो ऑफर ठुकरा दिया। Jodhpur लौटने के बाद उन्हें अपनी गलती का पछतावा हुआ। उनकी शादी तो हो चुकी थी। पत्नी के घर से मिली सोने की चेन को बेचकर शैलेश दोबारा मुंबई आए और फिल्मालय एक्टिंग स्कूल में पाँच महीने तक एक्टिंग सीखने लगे। Shailesh Kumar के बेटे देवेंद्र बताते हैं कि उनका जन्म संपन्न परिवार में हुआ था, पर फिर भी वे घर वालों से पैसे नहीं लेते थे। 1960 का ज़माना शुरू होते ही जितेंद्र और धर्मेंद्र के साथ Shailesh Kumar का संघर्ष भी शुरू हुआ। उन दिनों धर्मेंद्र उनके खास दोस्त हुआ करते थे। इन दोनों कलाकार ने मुंबई में एक साथ तकलीफें देखी। Shailesh Kumar को जब बलराज साहनी और मीना कुमारी जैसे दिग्गज हस्तियों वाली फिल्म भाभी की चूड़ियां में टाइटल रोल मिला तो धर्मेंद्र ने शैलेश से कहा, तू लकी है यार। अगले पाँच वर्ष तक धर्मेंद्र और Shailesh Kumar ने मिलकर बहुत सारी फिल्मों में काम किया, पर समय के साथ Shailesh Kumar की खूबसूरती का जादू चला नहीं। उनकी सबसे प्रसिद्ध फिल्मों में शहीद फिल्म का नाम सबसे ऊपर आता है। Golden Eyes Secret Agent इस छोटे बजट वाली फिल्म को भी अच्छी सफलता मिली। साठ का ज़माना खत्म होते होते धर्मेंद्र और जितेंद्र सुपरस्टार की सूची में आ गए, पर Shailesh Kumar की पहचान साइड एक्टर तक सीमित हो गई। इस परिस्थिति में भी वो फिल्में करते रहे, पर उन्नीस सौ उनहत्तर के साल में उन्हें थायराइड इस बीमारी ने जकड़ लिया। उस दौर में थायराइड का इलाज सिर्फ टाटा हॉस्पिटल में होता था, इसलिए शैलेश को फिल्मी सफर के साथ बीमारी से भी लड़ना पड़ा। अस्सी का ज़माना लगने से पहले उन्होंने अपने जीवन का अहम फैसला लिया और उन्नीस सौ छिहत्तर की चरस फिल्म के साथ ही उन्होंने अभिनय से संन्यास ले लिया। हमारी नज़र में उनका फैसला सही है, क्योंकि उस दौर में भारी मात्रा में नए कलाकार दस्तक दे रहे थे। ऐसे में Shailesh Kumar ने इंडस्ट्री से दूर जाने का सही फैसला लिया। 1978 में वो Jodhpur आए और दोबारा फिल्म जगत को मुड़कर नहीं देखा। अपने पुश्तैनी घर में बीवी पुष्पा रानी, बेटा देवेंद्र और बेटी आशिमा के साथ उन्होंने समय गुजारा। अगले 40 साल तक उनकी खबर फिल्म जगत को नहीं मिली, पर 21 अप्रैल 2017 में Shailesh Kumar का देहांत हुआ और फिल्म जगत की हस्तियों को उनकी याद आने लगी। तो मैं थी आपकी अनामिका। मेरी सुनाई हुई कहानी आपको कैसी लगी ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और हमारे channel biography and real life stories को सब्सक्राइब करना न भूलें। नमस्कार।